प्रेम आता दी दोस्तों, कई लोग तो उपर से खुश दिखाई देते हैं, लेकिन अंदर से दुखी होते हैं, उनके चेहरे पर भले ही मुस्कान दिखाई पड़ती हैं, परंतु उनके मन में उथल-फुधल मची रहती हैं, उनके दुख उनके मन में कुछ इस प्रकार से घ पाई जानेंगे जिसके बाद आप दुखी मंद की समस्या से चुटकारा पा लेंगे चलिए जानते हैं पहले वो कहानी एक व्यपारी ने शहर में नया घर खरीदा उसके घर के बाहर पारकिंग और खुद का एक छोटा सा बगीचा भी था वह व्यपारी बहुत ही खुश था एक दिन जब वो अपनी कार पारकिंग से निकाल रहा था तो उसने देखा बगीचे के बीचों बीच एक पत्थर का हिस्सा जमीन से उपर निकला हुआ है और उससे टकरा कर उसकी कार का पईया पंचर हो गया अगले दिन उसी पत्थर की वज़ा से कार की हेडलाइट भी त काल काये होगी तभी तो गाड़ी को एक के बाद एक नुकसान पहुचा रही है चटान बेहत विशाल है और उसका हल निकाल पाना मेरे बस की बात नहीं यह सोचकर व्यपारी अपने काम पर चला गया अगले दिन जब वह फिर से अपनी कार निकालने की कोशिश करने लगा तो एक पर फिर वह पत्थर उसकी कार के टायर पंचर कर देता है यह देखकर व्यपारी का गुस्सा आपे से बाहर चला जाता है और वह फैसला कर लेता है कि आज चाहे जो हो जाए वह इस चटान को जमीन से बाहर निकाल कर रहेगा उसने अपनी मदद के लिए अपने उखाड कर रहेंगे इतना कहते ही व्यपारी ने उस पत्थर पर वार करना शुरू कर दिया अशरे की बात यह थी कि व्यपारी ने मत्र दो से तीन बार ही उस पत्थर पर वार किया था और इतने में ही व्यपूरा पत्थर जमीन से बहार निकल आया यह देखकर सभी हैरान व्यपारी भी काफी चौक गया व्यपारी के मित्रों में से एक मित्र मुस्कुरा कर बोला तुम तो कहते थे कि बगीचे के बीचों बीच एक बड़ी से चटान दबी है लेकिन ये तो एक छोटा सा पत्थर निकला जो मात्र दो तीन प्रहार से ही बाहर आ गया यह देखकर व्यपारी को बहुती पश्टावा हुआ काश उसने पहले ही इस पत्थर को निकालने का प्रयास कर लिया होता और आज तक उसे इतना नुकसान ना हुआ होता साधी वो अपने मित्रों के सामने हस्से का पात्र बनने से भी बश जाता इसे विश्य से संबंदित गीता में कुछ सलोग पाई जाते हैं शिरी कृष्ण कहते हैं जिसने मन को जीत लिया उसके लिए मन सर्वशेष्ट मित्र है किन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन से बड़ा शत्रु कोई नहीं और वहीं दूसरी बाद शिरी कृष्ण कहते हैं मन अपनी चंचलता और अस्थिरता के कारण यहां वहां विचलन करता है लेकिन मनुष्य को उसे वहां से खीच कर लेना चाहिए और अपने वश में रखना चाहिए दोस्तो कोई भी दुख दर्द या परिशानी सबसे पहले हमारे मन पर ही वार करते हैं क्योंकि वहें जानते हैं अगर मन पर घाव कर लिया तो समझो संपूर्ण मनुष्य पर विजे पा ली परंतु वास्तम में कोई भी दुख और परिशानी उतने बड़े नहीं होते जितना की हमारा मन उन्हें समझ बैटता है कई बार हम अपने जीवन में आने वाली चोटी-चोटी परिशानियों को चटान सा विशाल मान कर बैट जाते हैं मन में विचार बना लेते हैं कि हमारा दुख बहुत बड़ा है और इसी विचार की वज़ा से हम कभी भी उस दुख से बाहर नहीं निकल पाते जबकि असल में वो परिशानी चोटे से पत्थर के समान होती है इसलिए जब भी आपके मन में कोई दुख आए तो उसके बारे में मन ही मन विचार करने की बजाए उसकी एक विचार शवी बनाने की बजाए उस दुख से लड़ना सीखें और जैसे ही आप उस दुख से डरने की बजाए उससे लड़ने की ठान लेंगे कटान की तरह दिखाई देने वाला वहदुख पत्थर के समान प्रतीत होगा इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए आपने दोस्तों रिस्तदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नाटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुं सके धन्यवाद दोस्तों